दैत्य गुरु शुक्राचार्य देवगुरु बृहस्पति की धनु राशि में गोचर करने वाले हैं। धनु राशि कालचक्र की नौवीं राशि है, जिसे अग्नि तत्व की राशि माना गया है। धनु राशि धन, प्रेरणा, बुद्धि और सौभाग्य का प्रतीक है, जबकि शुक्र भौतिक सुख साधनों, निस्वार्थ प्रेम, लग्जरी लाइफ, दाम्पत्य जीवन और अत्यधिक धन का ग्रह माना गया है। तो इसलिए यह गोचर सभी जातकों के लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होगा। शुक्र ग्रह को स्त्री ग्रह माना गया है। इन्हें कालचक्र की दो राशियां मिली हुई हैं, जिसमें से वृषभ राशि और तुला राशि के स्वामी शुक्र ग्रह हैं। शुक्र हमारे जीवन में धन, समृद्धि, सुख, आनंद, आकर्षण, सौंदर्य, प्रेम संबंध आदि का प्रतिनिधित्व करता है। इसके साथ ही यह रचनात्मकता, कला, संगीत, कविता, डिजाइनिंग, मनोरंजन, ग्लैमर, फैशन, आभूषण, कीमती रत्न, श्रृंगार, लग्जरी यात्रा, लग्जरी भोजन और लग्जरी वाहन का कारक ग्रह माना गया है। जिस भी जातक की कुंडली में शुक्र की मजबूत स्थिति होती है, उस जातक का वैवाहिक जीवन बहुत सुखमय रहता है। उसे जीवन साथी भी उसके अनुरूप प्राप्त होता है, जो उसकी बात सुने और उसे समझे। ऐसे जातक कला क्षेत्र में निपुण होते हैं। कोई न कोई कला का ऐसा क्षेत्र होता है जिसमें वह अत्यधिक महारत प्राप्त करते हैं। ऐसा जातक अपने जीवन में हर प्रकार के भौतिक सुख साधनों का आनंद उठा पाता है। व्यक्ति के पास अच्छा मकान होता है, अच्छी गाड़ी होती है, हो सकता है गाड़ियों की संख्या एक से अधिक हो। ऐसा जातक अत्यंत विद्वान होता है। वहीं दूसरी तरफ शुक्र संजीवनी विद्या को भी दर्शाता है, जो कि एक छिपा हुआ ज्ञान है, जिसे हम सिर्फ शुक्राचार्य से प्राप्त कर सकते हैं। वहीं जिन जातकों की कुंडली में शुक्र की अशुभ अवस्था बनी रहती है, उस जातक को नाना प्रकार के कष्ट झेलने पड़ते हैं। व्यक्ति का वैवाहिक जीवन अत्यंत दुखमय गुजरता है। जीवन साथी से किसी न किसी प्रकार से अनबन बनी रहती है, यहाँ तक कि नौमत तलाक तक आ जाती है। अशुभ शुक्र के कारण व्यक्ति चरित्र से भी गिर जाता है। व्यक्ति को भौतिक सुख साधनों का भोग करने का मौका नहीं मिल पाता है, क्योंकि उसके पास पर्याप्त मात्रा में धन नहीं होता है। व्यक्ति गुप्त रोग से संबंधित समस्याओं से पीड़ित हो जाता है। पारिवारिक माहौल में अशांति बनी रहती है। व्यक्ति समय से पहले बूढ़ा होने लगता है। साथ ही अनेक प्रकार के कष्टों को व्यक्ति को अपने जीवन काल में झेलना पड़ता है। जिस भी जातक की कुंडली में शुक्र की अशुभ अवस्था होती है, ऐसा नहीं कि वह उसे शुभ नहीं कर सकता। उसके लिए ज्योतिष शास्त्र में बहुत सारे उपाय बताए गए हैं, जिन्हें वह कर कर आसानी से शुक्र ग्रह को शुभ कर सकता है और उसके अशुभ प्रभावों को बहुत अधिक मात्रा में कम कर सकता है। लेकिन उसके लिए व्यक्ति को प्रयास करने की आवश्यकता होती है। तो शुक्र की खराब अवस्था से व्यक्ति को घबराना नहीं चाहिए, बल्कि उसके लिए उससे संबंधित कार्य करने चाहिए। भौतिक सुख साधनों के कारक ग्रह शुक्र का धनु राशि में गोचर 5 दिसंबर 2022 को शाम को पांच बजकर उनतालीस मिनट पर होने जा रहा है। तो यह गोचर सभी 12 राशियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि एक शुभ ग्रह दूसरे शुभ ग्रह की राशि में गोचर करने वाला है। लेकिन यह भी महत्वपूर्ण है कि दोनों आपस में शत्रुता रखते हैं। तो आज की वीडियो में हम 12 राशियों में से प्रथम की 6 राशियों के बारे में चर्चा करने वाले हैं, जिसमें मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, इन 6 राशियों के बारे में हम आज की वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। बाकी बची हुई 6 राशियों के बारे में हम कल की वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहें। जो भी नए व्यूअर्स चैनल पर हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय भी जरूर लिखें। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं मेष राशि के बारे में। मेष राशि के लिए शुक्र दूसरे और सातवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में भाग्य, पिता और आध्यात्म के नवम भाव पर शुक्र गोचर करने वाले हैं। शुक्र का भाग्य भाव पर गोचर करना आपके लिए काफी शुभ रहने वाला है। अविवाहित जातकों को इस समय अवधि में कोई अच्छा रिश्ता आ सकता है और उनका विवाह हो सकता है। दाम्पत्य जीवन के लिहाज से भी शुक्र की यह गोचर अवस्था बेहद लाभकारी सिद्ध होगी। आप दोनों के बीच आपसी समझ और प्रेम में वृद्धि देखने को मिलेगी। आपका वैवाहिक जीवन काफी सुखद रहने वाला है। जो छात्र उच्च शिक्षा की तैयारी कर रहे थे, उन्हें भी इस समय अवधि में सकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे। यह गोचर आपका झुकाव आध्यात्म की ओर कर सकता है। कार्य क्षेत्र में आपको शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। आर्थिक स्थिति में भी सुधार देखने को मिलेगा। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए माता लक्ष्मी को शुक्रवार के दिन कमल का फूल चढ़ाएं। बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए शुक्र लग्न और छठे भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में अनिश्चितताओं और आयु के अष्टम भाव पर शुक्र गोचर करने वाले हैं। इस समय अवधि में आपको मिश्रित परिणाम प्राप्त होंगे। यह गोचर आपको स्वास्थ्य समस्याएं दे सकता है, इसलिए आप स्वास्थ्य के प्रति इस समय अवधि में सचेत रहें। इस गोचर की अवधि में मूत्र संक्रमण या पेशाब से संबंधित कोई समस्या आपको परेशान कर सकती है। अगर आप गूढ़ विषयों में रुचि रखते हैं तो इस समय अवधि में आप उसे सीखने के लिए आगे बढ़ सकते हैं। यह गोचर काल आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने वाला है। इस समय अवधि में आप एक से अधिक स्रोतों से आय अर्जित कर पाएंगे। कार्य क्षेत्र में आपको वेतन वृद्धि मिल सकती है। वहीं परिवार में भी आपका अच्छा माहौल बना रहेगा। आपकी वाणी मधुर रहेगी। इस गोचर काल को और अधिक शुभ करने के लिए प्रतिदिन कुंजिका स्तोत्र का पाठ करें। बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए शुक्र पांचवें और बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में दाम्पत्य जीवन और व्यवसाय में साझेदारी के सप्तम भाव पर शुक्र गोचर करने वाले हैं। प्रेमी जातकों के लिए यह गोचर अवधि शुभ साबित होगी। प्रेमी जातक अपने रिश्ते को विवाह बंधन में बांध सकते हैं। इस गोचर की अवधि में आप लंबी दूरी की यात्रा कर सकते हैं। इस समय अवधि में आपको विदेश से जुड़ने का मौका मिल सकता है। आप विदेश में किसी कार्य की शुरुआत कर सकते हैं या विदेशी कंपनियों के साथ किसी कार्य की शुरुआत कर सकते हैं। वहीं जीवन साथी के साथ आप किसी यात्रा का प्लान बना सकते हैं, लेकिन आपको इस समय अवधि में जीवन साथी के स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना होगा। यह गोचर आपको किसी डीलिंग से अच्छा मुनाफा दे सकता है। अगर आप साझेदारी में व्यवसाय कर रहे हैं तो आपका व्यवसाय फलता फूलता नजर आ रहा है। आपका व्यक्तित्व भी इस समय अवधि में आकर्षक रहने वाला है। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए ओम सुं शुक्राय नमः मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करें। बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए शुक्र चौथे और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में रोग ऋण रिपु के छठे भाव पर शुक्र का गोचर होने वाला है। इस गोचर काल की अवधि में आपको अपने माता के स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना होगा। उन्हें किसी प्रकार की स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती है। हो सकता है आपके परिवार में इस समय अवधि में किसी प्रकार का कोई ग्रह कलेश रहे। प्रेम जीवन के लिए यह गोचर अच्छा नहीं कहा जा सकता। हो सकता है इस समय अवधि में आपकी छवि समाज में खराब हो, इसलिए आपको सचेत रहना होगा। आपके गुप्त शत्रु भी आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। आप पर किसी प्रकार के आरोप लग सकते हैं। आप आंख मूंद कर किसी पर भी भरोसा ना करें। आपके दोस्त ही इस समय अवधि में आपके शत्रु बन सकते हैं। यह गोचर आपके खर्चों में वृद्धि लेकर आने वाला है। इस गोचर अवधि को शुभ करने के लिए शुक्रवार के दिन सफेद चीजों का दान करें। बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए शुक्र तीसरे भाव और दसवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में शिक्षा, संतान और रोमांच के पंचम भाव पर शुक्र गोचर करने वाले हैं। छात्र जातकों के लिए यह गोचर अवधि बेहद शुभ साबित होगी। जो छात्र डिजाइनिंग, कला, रचनात्मकता, कविता आदि क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं, उन्हें इस दौरान लाभ की प्राप्ति होगी। उनका प्रदर्शन पहले से बेहतर होने वाला है और अपने करियर क्षेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे। वहीं प्रेमी जातकों के लिए यह गोचर बेहद शुभ साबित होने वाला है। आपके आपसी प्रेम में वृद्धि देखने को मिलेगी। हो सकता है आपका रिश्ता इस समय अवधि में विवाह में बदल जाए। जो विवाहित जातक लंबे समय से संतान प्राप्ति की कामना लगाए बैठे थे, उनकी भी वह इच्छा इस समय अवधि में पूर्ण हो सकती है। आपको संतान प्राप्ति का शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है।
आर्थिक लिहाज से भी यह गोचर आपको आर्थिक मजबूती देने वाला है। आपकी इच्छाओं की इस समय अवधि में पूर्ति होने वाली है। इस गोचर काल को और अधिक शुभ करने के लिए शुक्र के बीज मंत्रों का नित्य 108 बार जाप करें। बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए शुक्र दूसरे और नौवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में माता और शुक्र के चतुर्थ भाव में शुक्र गोचर करने वाले हैं। यह गोचर आपके लिए बेहद शुभ साबित होगा। आप इस समय अवधि में कोई वाहन, भवन या संपत्ति को खरीद सकते हैं। आपके परिवार का माहौल भी इस समय अवधि में बेहद अच्छा रहने वाला है। आपके परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। हो सकता है आपके घर में कोई मांगलिक कार्य आयोजित हो। आपके अपने माता के साथ बहुत अच्छे संबंध रहने वाले हैं। साथ ही कार्य क्षेत्र में भी आपको पदोन्नति मिल सकती है। आपकी वेतन वृद्धि हो सकती है। आर्थिक लिहाज से यह गोचर आपको मजबूत बनाने वाला है। आपको इस समय अवधि में भाग्य का साथ प्राप्त होगा। आपका दाम्पत्य जीवन भी मधुर बना रहेगा। इस गोचर काल को और अधिक शुभ करने के लिए शुक्रवार के दिन सफेद फूल का पौधा अपने घर पर जरूर लगाएं। तो यह था शुक्र का धनु राशि में गोचर, जिससे हमारी प्रथम की छह राशियां प्रभावित होने वाली है। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय भी जरूर लिखें। धन्यवाद।